तो आज इस वीडियो में एक्सरसाइज थ्री पॉइंट वन के class twelfth question number seven करेंगे मैथमेटिक्स का, जो कि बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। Find the value of A B C and D from equations. हमें ये एक इक्वेशन दिए, दो मैट्रिक्स दिए हमें, और आपसे पूछा गया यहाँ पे ए की वैल्यू, बी की वैल्यू, सी की और डी की वैल्यू क्या होने वाली है। तो बड़ा इजी क्वेश्चन है, जो कि हम क्वेश्चन नंबर सिक्स भी कर चुके हैं। सेम ऐसी बिल्कुल क्वेश्चन यही था, बस उसमें एक्स वाई जेड निकालना था। तो आप क्या करोगे यहाँ पे, जब हम मैट्रिक्स हमारे पास इक्वल दी होती है, स्क्वायर मैट्रिक्स होती है, टू बाय टू, दो रो एंड दो कॉलम, यहाँ भी दो रो एंड दो कॉलम। जब दो मैट्रिक्स स्क्वायर मैट्रिक्स होती हैं तो उनको हम उनके एलिमेंट को हम कंपेयर कर लेते हैं। तो ये भी देखो टू बाय टू की मैट्रिक्स है एंड ये भी टू बाय टू की मैट्रिक्स है, मतलब कि दो तो रो हैं, दो ही यहाँ पे कॉलम है। तो इनके एलिमेंट को हम कंपेयर कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं? कंपेयर टू एलिमेंट, मतलब कि ये वन वन, इसका ये ए वन वन, इसका ये ए वन टू, इसका ये ए वन टू, इसका ये ए टू वन, इसका ये ए टू वन, इसका ये A two two, A two two, element आपस में कंपेयर हो जाएंगे। मतलब कि ये एलिमेंट इससे कंपेयर होगा, A minus B compare to minus one, equation then first बेटा, सेकंड टू ए प्लस बेटा C is equal to compare by five, equation two बच्चे। तीसरी है बेटा टू ए माइनस बी बराबर जीरो, इसको बेटा यहाँ ले आऊँगा, बी को कोई दिक्कत तो नहीं है, two A is equal to B, equation ये थर्ड हो गई बेटा हमारे पास। लास्ट है three C plus D is equal to बेटा थर्टीन, ये इक्वेशन फोर हो गई। हमारे पास चार इक्वेशन आ गई है। हमने मैं अब जो एलिमेंट थे वो कंपेयर कर लिए हैं, इसका कंपेयर बेटा इससे किया, पहली इक्वेशन बनी a minus b is equal to minus one, second two a plus three c और two a plus c is equal to five, ये आपकी सेकंड इक्वेशन बनी है। और two a minus b compare to element zero, तो ये कंपेयर किया मैं बेटा बी को यहाँ पे लेके आया तो थर्ड इक्वेशन बनाई है मैंने ये, और three c plus d is equal to thirteen, ये आपकी फोर्थ इक्वेशन बन गई है। अब हमारे पास इतनी इक्वेशन आ चुकी है जिनको हम सोल्व कर सकते हैं। ये तो हम टेंथ में सोल्व किया करते थे, बहुत सारे मेथड थे हमारे पास, सब्स्टिट्यूशन मेथड था, एलिमिनेशन था, जिसको भी आपको ठीक लगे तो आप सोल्व कर सकते हो। तो इनको सोल्व करते हैं। तो बेटा मैं देख रहा हूँ कि मेरे पास जो थर्ड इक्वेशन है, b की वैल्यू टू ए है, b की वैल्यू टू ए है, तो मैं पुट कर सकता हूँ इक्वेशन फर्स्ट में। तो यहाँ मैं कर लेता हूँ बेटा इसको सोल्व करने के लिए, put the value of B equation first. मैंने बेटा b की वैल्यू को उठा के थर्ड से उठा के बेटा from equation from third to first, पहले से उठा के और थर्ड से उठा के बेटा मैं कहाँ पुट किया, मैंने फर्स्ट में पुट किया। मैंने b की वैल्यू को बेटा इक्वेशन थर्ड से उठा के कहाँ पुट पुट किया बेटा, फर्स्ट में पुट किया है, क्योंकि यहाँ मेरे पास क्या होगा, दोनों जो वेरिएबल है वो सेम सेम हो जाएंगे, ए ए, और मैं आराम से उसकी वैल्यू को फाइंड कर सकता हूँ। जब भी क्वेश्चन को फाइंड करना होता है, किसी को सॉल्व करना होता है, तो हम क्या करते हैं, दो वेरिएबल में से पूरी क्वेश्चन को एक सिंगल वेरिएबल बना देते हैं, जिससे क्या होता है, करना क्वेश्चन को आसान हो जाता है। या तो क्वेश्चन ए में बना लो पूरा, या बी बी में बना लो। तो अब क्या होगा, आप इसको बड़े प्यार से सॉल्व कर सकते हो। तो देखते हैं बच्चे, तो मैंने क्या किया, b की वैल्यू को मैंने इक्वेशन थर्ड से उठा के मैंने फर्स्ट में पुट किया। तो क्या है b की वैल्यू बेटा, b की वैल्यू टू ए है, पुट करते हैं यहाँ पे a minus two b is equal to minus one. ठीक है बच्चे, b की वैल्यू थी टू ए, मैंने पुट कर दी b की जगह फर्स्ट में, तो कितना, सॉरी कितना टू ए, b की वैल्यू क्या थी टू ए, पुट कर दी मैंने b की जगह, देखो ना a और b की जगह टू ए। अब बेटा माइनस प्लस माइनस बचेगा बेटा माइनस का a is equal to minus का वन, माइनस से माइनस कैंसिल आउट, a की वैल्यू आ गई वन। तो a तो हमारे पास बेटा वन आ गया। अब हम क्या कर सकते हैं, हम जब a one आ गया तो हम b भी निकाल सकते हैं। अगर मैंने a की वैल्यू को पुट किया इक्वेशन थर्ड में, तो देखिए बेटा a की जगह पुट करूंगा तो b निकल के आएगा। तो मैं लिख सकता हूं कि put the value of a equation बेटा third, put the value of a equation third. मैंने a की वैल्यू को कहाँ पुट किया, थर्ड में पुट किया। तो पुट करता हूँ बेटा टू ए, ए की वैल्यू बनाई थी is equal to be, तो बेटा b कितना आएगा टू वन ज़ा टू, तो b मेरे पास आ गया टू। मेरे पास a और b आ गया है। अब मैं ऐसे ही c भी निकाल सकता हूँ। तो देखते हैं यहाँ पे सेकंड क्वेश्चन में टू ए प्लस सी बराबर फाइव है, मेरे पास a की वैल्यू है, मैं यहाँ पुट करूंगा तो मैं c भी अपना बड़े प्यार से फाइंड कर सकता हूँ। तो मेरे पास a की वैल्यू क्या है बच्चे, देखते हैं यहाँ पे टू ए, ए की वैल्यू मेरे पास आई थी बेटा वन, मैंने वन पुट किया, plus c is equal to बेटा फाइव, तो बेटा c बराबर फाइव माइनस टू, तो मेरे पास c कितना है बेटा थ्री आया। मैंने बेटा क्या किया, मेरे पास a की वैल्यू ऑलरेडी थी, मैंने यहाँ पे इक्वेशन सेकंड में पुट कर दी, टू ए की जगह बेटा one plus c is equal to five था, टू वन ज़ा टू, यहाँ पे आके बेटा माइनस का हुआ, फाइव में टू गए थ्री, हमारे पास बेटा सी भी आ गया। ऐसे बेटा हम डी भी निकाल सकते हैं बड़े प्यार से। अब डी हमारे पास इक्वेशन का है बेटा ये रही, थ्री सी प्लस डी हमारे पास इक्वेशन है ये वाली फोर। तो हम क्या कर सकते हैं बच्चे, हमारे पास सी की वैल्यू तो ऑलरेडी है ही, तो हम यहाँ पुट करके हम इसको क्या करेंगे बेटा अपना डी भी फाइंड कर लेंगे। सी की वैल्यू हमारे पास है बेटा कितनी, थ्री आई थी, पुट कर लेते हैं इसकी जगह हम, plus d is equal to बेटा थर्टीन और d is equal to thirteen minus में नाइन, थ्री थ्री जा बेटा नाइन, और <clears throat> यहाँ बेटा के माइनस का कितना आएगा फोर। तो आपके पास जो डी की वैल्यू बेटा वो आई वो फोर आई, और जो बेटा बी की आई वो टू आई, ए की वन I and सी की आपके पास बेटा कितनी आई, सी की आपके पास बेटा थ्री वैल्यू आई। ए की वैल्यू भी आ गई बेटा हमारे पास, ए की हमारे पास ये रही, बी की ये रही, सी की ये रही एंड डी की ये रही। ये आपका आंसर है बेटा। क्वेश्चन नंबर आठ है ये आपके सामने। क्वेश्चन नंबर आठ बेटा कह रहा है A A I G M into N, M माने row, N into column is a square matrix. आपके पास ये कुछ एम सी क्यू टाइप क्वेश्चन है और आपसे कह रहा है कि इसमें सही आंसर कौन सा होगा, करेक्ट ऑप्शन कौन सा होगा, कि ऑप्शन ए करेक्ट है, ऑप्शन बी करेक्ट है, ऑप्शन सी करेक्ट है या ऑप्शन डी करेक्ट है, आपको बताना है। तो ये एम सी क्यू है और वैसे भी आपको पता है कि आपका जो टर्म है इस बार वो एम सी क्यू बेस ही हो गया है, तो आपको ऐसे क्वेश्चन में ज़्यादा ही ध्यान देने की जरूरत पड़ने वाली है। तो बड़े ध्यान से वीडियो देखें और समझें कि इसका आंसर क्या हो सकता है।
तो देखिए बेटा उसे साफ बोला है कि ये स्क्वायर मैट्रिक्स है। अब अगर हम स्क्वायर मैट्रिक्स की बात करें तो हमने इस वीडियो में लगातार दस बार बात कर ली होगी square matrix, square matrix, square matrix क्या है स्क्वायर मैट्रिक्स। तो स्क्वायर मैट्रिक्स वो मैट्रिक्स होती है जिनके रो एंड कॉलम क्या होते हैं, बराबर होते हैं। अगर हम यहाँ देखें कि ये कहता है बेटा रो जो है कॉलम से कम है, मतलब कि जो यहाँ पे कॉलम है वो मोर देन है रो के, तो ये स्क्वायर मैट्रिक्स हो सकती है नहीं, क्योंकि ये बराबर ही नहीं है। बताया था मैंने आपको, रो इन नंबर ऑफ रो बराबर नंबर ऑफ कॉलम की होती है, तभी स्क्वायर मैट्रिक्स होती है। अब यहाँ नंबर ऑफ रो जो है नंबर ऑफ कॉलम से ज्यादा है, तो ये भी नहीं हो सकता क्योंकि यहाँ भी देखो बराबर नहीं है। अब यहाँ देखो बेटा रो एंड कॉलम दोनों क्या है बेटा, इक्वल है, इसलिए यही स्क्वायर मैट्रिक्स होगी। ये ऑप्शन भी गलत है आपका, राइट ऑप्शन आपका क्या बेटा सी ऑप्शन। जो आपका राइट ऑप्शन होगा वो आपका ऑप्शन सी होगा, m बराबर n is the square matrix. बेटा क्वेश्चन नंबर नाइन्थ आपके सामने है, which of the given value of x and y make the following pairs of matrix equal. आपको ये एक मैट्रिक्स, दो मैट्रिक्स दी हुई हैं और आपको यहाँ पे x और y की वैल्यू फाइंड करनी है और बताना है कि ऑप्शन में से कौन सा आपका राइट आंसर है। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, देखें कि ऑप्शन ए होगा या ऑप्शन बी या ऑप्शन सी या ऑप्शन डी। इसके लिए पहले हमें वैल्यू को कैलकुलेट करना पड़ेगा, जब भी हम ऑप्शन को क्लिक कर सकते हैं, टिक कर सकते हैं। तो देखते हैं जरा एक बार क्या होगा। थ्री एक्स प्लस सेवन, मैंने कहा था स्क्वायर मैट्रिक्स होती है तो आप एलिमेंट कंपेयर कर सकते हो, तो इसका मतलब क्या है, ये भी टू बाई टू एंड ये भी टू बाई टू, तो आप दोनों के एलिमेंट कंपेयर कर सकते हो, आप सॉल्व कर सकते हो इजीली क्वेश्चन को। Three x plus seven, A one one element था बेटा, इसके बाद ए वन के बराबर, इसका लिए ये ए वन वन, इसके लिए ये ए वन वन बराबर है जीरो के। तो यहाँ से जो x की वैल्यू आई बेटा हमारे पास माइनस सेवन बाई थ्री आई, तो यहाँ से सॉल्व किया तो बेटा सेवन यहाँ के माइनस का एंड डिवाइड थ्री, x की वाई यहाँ पे कितनी वैल्यू आई माइनस के सेवन बाई थ्री, यहाँ पे कहीं ऑप्शन में है तो फिलहाल तो ऑप्शन में नहीं है, और आगे देखते हैं जरा निकाल के। अच्छा सॉल्व करते हैं y के लिए, y minus two is equal to बेटा आपका फाइव है, तो y बराबर आ रहा है फाइव प्लस टू मतलब फाइव सेवन आ रहा है। और देखते निकाल के इस वाली क्वेश्चन से एक बार, चलो जी, y plus one is equal to बेटा आ रहा है आपका एट, मतलब कि जो y की वैल्यू आ रही है वो एट माइनस वन बराबर सात आ रही है। अब हम थोड़ा सा और देखते हैं, एक बार सॉल्व इसको भी कर लेते हैं। हमने ये क्वेश्चन सॉल्व कर ली, हमने ये वाली सॉल्व कर ली, हमने ये भी कर ली और लास्ट ये भी कर लेते हैं सॉल्व। थोड़ा देखते हैं कि आंसर क्या आ सकता है इसको भी एक बार और हल्का सा। तो two minus three x is equal to बेटा फोर है, तो टू यहाँ पे आएगा फोर माइनस का एंड ये आएगा यहाँ प्लस का, तो ये आया माइनस को टू एंड एक्स की वैल्यू बेटा आई माइनस के three by two by three. अब देखो बेटा हम यहाँ देख रहे हैं कि एक बार तो x की value minus seven by three आई है, एक बार माइनस के टू बाई थ्री, ऐसा तो पॉसिबल ही नहीं है। अगर हम सॉल्व करेंगे तो x जो है ए की वैल्यू आएगी, सेम ही वैल्यू आएगी, जैसे y की यहाँ पे सेवन सेवन आई है, तो कुछ भी कर लो सॉल्व करोगे तो शायद आपकी वैल्यू, चाहे आप यहाँ से सॉल्व करो यहाँ से आपकी वैल्यू इक्वल ही आएगी, ध्यान रखना। इसका मतलब क्या, अगर हम देखते हैं ऑप्शन में x बराबर सेवन एक्स बराबर माइनस वाई, देखो यहाँ पे देखो एक्स की वैल्यू माइनस सेवन थ्री कहीं ऑप्शन में नहीं है, वाई की वैल्यू सेवन यहाँ पे किसी ऑप्शन में नहीं है, बट वाई की सेवन तो है बट एक्स की यहाँ पर माइनस की टू बाई थ्री भी है। बट मैंने अभी आपसे क्या कहा था कि अगर हम कोई सॉल्व करते हैं तो दोनों कहीं भी सॉल्व करो बेटा, यहाँ सॉल्व करोगे तो यहाँ करोगे तो x की वैल्यू आपकी सेम ही आएगी। इसका मतलब यहाँ पे x की क्या है, डिफरेंट आ रही है। देखो यहाँ पे x की वैल्यू कितनी है, माइनस सेवन बाई थ्री, यहाँ पे है टू बाई थ्री। तो ये तो क्या होगा बेटा, इसका मतलब क्या हुआ, हम इसको सॉल्व नहीं कर सकते, not possible to find. इनके जो एक्स वाई की वैल्यू होगी वो पॉसिबल नहीं है फाइंड करना, क्योंकि आप देख चुके हो कि यहाँ से निकालने पर x कुछ और आ रहा है, यहाँ से निकालने पर x कुछ और आ रहा है, जो कि कंडीशन नहीं होती। अगर आप चाहे यहाँ से निकालो या यहाँ से, आपकी वैल्यू x same आनी चाहिए। अगर सेम नहीं आ रही है इसका मतलब कह सकते हो कि ये जो आपके पास जो ऑप्शन है इसमें ये सेटिस्फाई कर रहा है, not possible to find, हम इसको कैलकुलेट नहीं कर सकते। और यही बेटा आपका राइट आंसर होगा, option B is the right answer. बच्चों क्वेश्चन नंबर टेन आपके सामने है, the number of all possible matrix of order three by three. एक मैट्रिक्स जो है और जिसका ऑर्डर थ्री बाई थ्री है, मतलब कि रो भी तीन है एंड कॉलम भी तीन, विद ईच एंट्री जीरो और वन। मतलब कि आपको कह रहा है कि एक मैट्रिक्स दी है वो थ्री बाई थ्री की है, मतलब उसमें रो भी तीन है एंड कॉलम भी तीन है, चलो कोई दिक्कत नहीं है। और जो आपको उसमें नंबर डालना है, एंट्री डालनी है, वो जीरो और वन करनी है। तो बताइए इसके कितने एलिमेंट बन सकते हैं। क्वेश्चन देखो एम सी क्यू बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, पेपर में कई बार पूछा जा चुका है क्वेश्चन। तो अगर आपको देखो मैट्रिक्स दी थ्री बाई थ्री की, थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं जरा। थ्री बाई थ्री की मान लो ये ए वन वन, ये A one by one two and ये ए वन थ्री, ये ए टू वन, ये ए टू टू, ये ए टू थ्री एंड ये ए थ्री वन एंड ये ए थ्री टू एंड ये ए थ्री थ्री। आपको ये बनानी है मैट्रिक्स। उन्होंने कहा थ्री बाई थ्री की मैट्रिक्स है, क्योंकि यहाँ पे थ्री रो बनेंगी बेटा एंड थ्री यहाँ पे कॉलम बनेंगे, तब ये थ्री बाई थ्री की मैट्रिक्स होगी। चलो वो तो बात ठीक है, वो तो बात समझ में आती है सबको, मगर उसने कहा जीरो और वन ही प्लेस करना है। अगर आपने जीरो यहाँ प्लेस कर दिया, मान लो सपोज करो सपोज करो क्या पता आपने यहाँ one place one one put किया हो, क्या पता फिर यहाँ जीरो किया हो, क्या पता फिर यहाँ वन पुट किया हो, जीरो किया हो, वन किया हो। मतलब आपको ये क्लियरिटी तो है ही नहीं कि आपको जीरो कहाँ पुट करना है, वन कहाँ पुट करना है, आप कहीं भी कर सकते हो। सपोज then ऐसे कितनी मैट्रिक्स बन सकती है हमारे पास, ऐसे कितनी मैट्रिक्स। सपोज आपने जीरो यहाँ कर दिया, यहाँ कर दिया, यहाँ वन कर दिया हो, क्या पता वन यहाँ जीरो जीरो यहाँ कर दिया हो, क्या पता जीरो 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 यहाँ कर दिया हो। मतलब आपको ये पता ही नहीं चल रहा कि कब जीरो करना है कब वन। तो हमें ऐसी मैट्रिक्स बनानी है जब आप जीरो और वन का यूज कर सको। तो कितने ऐसे एलिमेंट ऐसे बन सकते हैं, तो ये पूछ रहा आपसे। तो जब बेटा हमें ये ना पता हो कि हमें किस एलिमेंट को कहाँ पे प्लेस करना है, सपोज करो यहाँ जीरो था, यहाँ वन, यहाँ जीरो, यहाँ जीरो, यहाँ जीरो, यहाँ वन आ जाए, सपोज then यहाँ जीरो यहाँ जीरो वन आ जाए, या फिर अब की बार मान लो कुछ ऐसा हो जाए वन वन जीरो आ जाए, तो ऐसे कितनी बार मैट्रिक्स के एलिमेंट बन सकते हैं। तो इसके लिए हमारे पास एक फॉर्मूला होता है जिसको हम बड़े इजी से सॉल्व कर सकते हैं, वो है बेटा टू की पावर एन।
टू की पावर एन। ये क्या होता है बेटा, ये एन माने क्या होता है, number of element, number of element. Two की पावर एन, टू की पावर एन, एन एलिमेंट कितने बेटा, three by three into three nine element है हमारे पास। देखो ना बेटा, ये फॉर्मूला होता है टू की पावर एन। जब आपको ऐसी सिचुएशन दी जाती है, आपको प्लेस करने हैं एलिमेंट, आपको ये नहीं पता कितने ऐसे एलिमेंट मैट्रिक्स बन सकती है, तो आपके फॉर्मूला होता है टू की पावर एन। और एन यहाँ पे क्या होता है बेटा, number of element, three by three, three into three nine, और टू की पावर जो नाइन है बेटा वो होता है आपके पास फाइव वन टू। तो पाँच सौ बारह ऐसे एलिमेंट है जो आप मैट्रिक्स में आगे पीछे करके आप मतलब कि सॉल्व कर सकते हो। तो ये आपका आंसर होगा, क्योंकि ऐसे एलिमेंट की जब ऐसी दिक्कतें आती हैं तो उनके लिए हमें ये फॉर्मूला लगाना पड़ता है। जब हमें ये पता ही ना हो कि किसको कहाँ प्लेस करना है, क्या पता जीरो पहले आ जाए, जीरो बाद में आ जाए, वन पहले आ जाए, तो ऐसे कितने सारे एलिमेंट हो सकते हैं आगे पीछे। तो जो उनका टोटल जो नंबर है वो फाइव वन टू है। कितना भी आगे पीछे करोगे तो भी इतने एलिमेंट बनेंगे, इससे ज़्यादा एलिमेंट नहीं बनेंगे, मतलब इससे ज़्यादा आपके पास तरीके नहीं हो सकते। तो आपके पास होगे टू की पावर एन, ये आपका फॉर्मूला होगा। एन यहाँ पर है बेटा number of element, row into column, three into three nine, तो ये आपकी क्या होगा सॉल्व करके पाँच सौ बारह, और ये आपका ऑप्शन है D, D is the right option, पाँच सौ बारह। बच्चों आज की वीडियो में हमने बहुत क्वेश्चन किए और एमसीक्यू में अच्छे से जाना, क्योंकि आपका जो टर्म है वो एमसीक्यू है। तो बच्चे नेक्स्ट वीडियो में और अच्छे अच्छे क्वेश्चन लेके आएंगे, बढ़िया क्वेश्चन आपको कराएंगे। जब तक के लिए बेटा बने रहे हमारे साथ वीडियो।